आप सबी का स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं strength of material के पहले और basic से topic दोस्तों जिसका नाम है properties of material तो यहाँ पर दोस्तों हम mechanical properties of material की बात करेंगे तो मैं यहाँ भी बता रहता हूं दोस्तों हर एक basic कोई भी material हो दोस्तों world में पाया जाता है उसकी कुछ properties होती है कुछ mechanical properties होती है तो उनको जो है आज की वीडियो में mention किया जाएगा बट हम चूकी civil engineer हैं और civil engineering के point of view से यहाँ पर इस वीडियो को कोई mechanical engineer भी देखेगा तो उसके point of view से हम हर एक चीज जो है दोस्तों आम तोर पर जो चीजे देखेंगे इस पूरी जो series अब शुरू हो रही है properties of material की दोस्तों उसमें यह चुकी पहला topic है तो हमें एक steel road बार को लेकर के जो है उसके उपर एक tensile force जो है apply करके इसके अंदर होने वाली घट्रनाओं को देखेंगे और यह किस तरीके से यह road जो है react करती है इसको हम जाचेंगे तो हमको समझ आएगा कि इसके अंदर कौन कौन सी properties होती है बिलकुल जिस तरह से human properties होती है हम सब में अपनी अपनी कई तरीके की है अलग-अ humans है अलग-अलग properties होती है वैसे ही अलग-अलग materials में अलग-अलग तरीके की properties होती है जो हमारे strength of materials में हमारे काम जाने वाला है सबसे ज्यादा वो कोई steel road की बार है दोस्तों steel road की बार जो है उसके ऊपर हम गया है इस तरीके से या तो tension force जो है apply करते हैं या फिर हम जो है compression force भी apply कर सकते हैं तो वो इस तरीके से pressurize कर देता है अगर compression force लगाएंगे तो इस तरीके से किसी road के उपर लग जाएगा हम आम दोर पर ये example ले करके चलेंगे है और हम जो different properties है दोस्तों material की उनको देखिंग है तो दोस्तों strength of material के इस video को शुरू करें उससे पहले मैं आपक को कहना चाता हूँ कि अगर आपने हमारे competitors academy के telegram channel और दोस्तों facebook page instagram page को नहीं जोइन किया है तो link कर description box में है उनको further अपनी knowledge और educational point of view से हमारे साथ में जोडने के लिए join कर लीजिए आपको भविश्य में काफी फायदा होगा already हम दोस्तों civil engineering को लेकर के काफी सारी videos अभी तक बनाई हैं और civil engineering में दोस्तों हमने किस तरह से strength of material के subject के कौन-कौन से chapters हैं और उनको किस book से पढ़ना है हमने इस सब को mention किया और दोस्तों सभी important books के link इस video के description box में मिल जाएंगे और दोस्तों इसके अलावा हमने अब तक certificate का exam में भी अगर आपको rank लानी है दोस्तों तो उसके बारे में भी बताया कि under 500 में कैसे rank लाते हैं इसकी साथ ही साथ ही स्ट्रेंथ of material के साथ-साथ हम जो हैं दोस्तों fluid mechanics को भी पढ़ रहे हैं तो उसकी series भी simultaneously चलती रही तो दोस्तों strength of material में अगर देखे हैं तो यहां प प्रॉप में जो पहला टॉपिक है उसका नाम है mechanical properties प्रॉपर्टीज प्रॉपर्टीज और material ठीक है तो material नाम से यह एक mechanical properties होती ही किसी भी material की तो दोस्तों यहां पे full में लाके आठ ऐसी important mechanical properties बताए गई है जो की एक आम तोर पे materials में देखने को मिलती है तो पहली जो important property है दोस्तों उसका नाम है elasticity क्या नाम इसका elasticity जो है दोस्तों elasticity की property जो है सबसे पहले हमको देखने को मिलती है किसी एक simple सी अगर हम यह road bar को example की तोर पे लेकर के चलेंगे तो आपको समझ में आगा elasticity की property होती है बाद में हम दोस्तों इसको एक एक property को लेकर के videos बनाएंगे और उस video में हर एक property को आपको समझाया जाएगा तो elasticity की property इस तरीके से है इस video में एक idea दे रहूं आपको कि भई इस metal road है इसको जब आपने tension create किया इसके उपर और पी force इसके उपर apply किया तो tension force जब apply किया तो इसमें एक deformation आ जाता है दोस्तों तो इसमें जो है क्या आ जाता है इसमें deformation आ जाता है और वो deformation दोस्तों इस load को यह metal road है ठीक है यह है आपकी यह metal road और इसमें एक deformation आ गया लोड एपलाई करने पर ठीक है जब लोड एपलाई था तब यह deformation आया लेकिन यह load हटाते ही यह वापिस से road वापिस से पिछली ही condition में वापिस से आ जाती है और यह deformation खतम हो जाता है तो इस situation को इस तरीके की body को एक तो elastic body कहा जाता है और दूसरा इस तरीके की property को elastic को property कहते है तो इसी गुण को elasticity भी कहा जाता है ठीक है तो यह पहली property है इसको next जब हम वीडियो लेंगे तो उसमें elasticity और फिर जो other properties है उनको एक इक करके define करते हुए चलेंगे second property होती है plasticity की ठीक है plasticity जोगे important characteristics होती है दोस्तों इस material में कोई भी material हो उसमें plasticity भी होती है जब कोई road है उसको हमने tension force उसके ओपर create किया तो tension force apply करने के बाद में उसमें जो deformation आता है अगर उस load को वापिस से हटा दिया जाए जोस्तों अगर यह load को वापिस से हटा दिया जाता है तो लोड को हटा देने पे भी कुछ ना कुछ इसमें deformation बचा रहे जाता है अलका सा बचा रहे जाता है तो ऐसे case में यह body plastic body कहलाती है और दोस्तों यहां पे जो property होती है वो plasticity कहलाती है ठीक है तो plasticity यह इस तरीके की property हो जाती है उस material ही ठीक है तो यह समझने वाल थी elasticity और plasticity के बीच में हो सकते कहीं किसी exam में आपसे छोटी मोटी definition students से भी टेक में पूछ ले या फिर कहीं पर आपको जोए इसके ऊपर difference आ जाए ठीक है तो आपको इस idea होना चाहिए कि elastic body क्या है और plastic body क्या होती है इसके अलावा जो third important property होती है किसी भी दोफ्तों अगर देखा जाए यहां पर material में है तो दोस्तों उसका नाम है ductility ductility जो है दोस्तों यह भी काफी important property होती है और आम दोर पे हम जो है दोस्तों यहां पे जो material यूज करते हैं वो तो steel road लेकर कि अब भी हम example देखते हुए चल रहे हैं दोस्तों steel load है जिसके उपर P load लगा होगा है इधर से इधर से ठीक है तो यह एक आम तोर पे example अभी strength of material में लेकर के चल रहे हैं वाकि material कोई दूसरा भी हो सकता है जैसे की copper की road भी हो सकती है cast iron भी हो सकता है और भी कई तरीके के examples हैं जैसे की दोस्तों stone concrete भी हो सकता है तो इन सब के अंदर भी दोस्तों कुछ ना कुछ गुण होता है elasticity, plasticity का तो दोस्तों इसके बारे में जो है हम individual जब elasticity, plasticity को पढ़ेंगे तो और अच्छे से समझ आएगा आपको अब third जो property है अभी उसका नाम है ductility, ductility की property जो है दोस्तों यह भी काफी important property होती है किसी material में और वो यह होती है इसका मतलब यह होता है ductile material तब होता है जब किसी metal को पिल जो है यह P जब load apply किया जाता है तो उसकी length जो दिये वो लगातार बढ़ती ही जाती है ठीक है उसमें एक अच्छा लंगा जो है एक deformation देखने को मिलता है ठीक है तो यह जो है deformation बढ़ता ही जाता है जैसे जैसे load apply किया जाता है और इसमें बहुत time तक जो है दोस्तो इसकी आसानी से failure नहीं हो पाती है ठीक है इस material की आसानी से failure नहीं हो पाती है failure का मतलग यह होता है कि यह material बीच में से तूट नहीं जाता है तो इस में जब बहुत ज़्यादा plasticity होती है किसी material में तब ही उसमें ductile property भी बहुत ज़्यादा होती है और ductility बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है उन materials में तो इस property को ductility का जाता है और इन में जो होता है दोस्तों यह deformation बहुत लंबा होता है और mild steel जो है काफी popular material है जिसका हम civil engineering में use करते हैं civil engineering में mild steel की जो road bars होती है उनके उपर हम जो हम उसका हम proper एक stress और strain का curve भी बनाएंगे दोस्तों stress vs strain का curve बनाएंगे तो आपको यहां पर पता चलेगा कि किस तरीके से stress vs strain का curve रियक्ट करता है जब उसके उपर कि जब किसी metal road मतलब अगर यह mild steel है और उसके उपर P force लग रहा है तो किस तरीके से stress vs strain curve जोगा उसके उपर बनेगा ठीक है इसको अपने आगे आने वाली वीडियो में देखेंगे अभी यहां पर देखो आप जो next ductility के अलावा प्रॉपर्टी है वो है ब्रिटलनेस फॉर्थ नम्बर की जो important property है उसका नाम है ब्रिटलनेस ठीक है ब्रिटलनेस जो है इसकी fourth important characteristics होती है किसी भी materialमें ठीक है तो यह जो है दोसो कई material में कोई property जाधा होती है किसी में कोई property कम होती है ठीक है इस बात का धियान रखना कभी किसी material में elasticity का गुण जादा है तो plasticity का कम होगा जो ज्यादा elastic होगा वो कम plastic होगा ठीक है और बिल्कुल ulti property हो जाती है और जो ज्यादा plastic होगा वो ज्यादा ductile भी होगा ठीक है क्योंकि देखो ductility जो है जिन में ज्यादा deformation हो रहा है इसका मतलब है वो material automatically ज्यादा जो है उसमें plasticity भी पाई जा रही है ठीक है plastic characteristics होती है जनमें यह ductility होती है उनका deformation जो होता है वो बड़ा होता है यह delta जो size है delta मतलब जितना deformation आ रहा है इनमें वो काफी बड़ा होता है ठीक है अब brittle material वो होती है दोस्तों जैसे की concrete इसका एक अच्छा example है दोस्तों concrete जो होता है दोस्तों जैसे ही एक suddenly कोई load applied होता है concrete का for example block है और उस block के उपर अगर कोई load जो है apply होता है उपर नीचे से है तो दोस्तों यह बहुत तेजी से कहीं न कहीं से इसकी failure हो जाती है और यह break हो जाता है बहुत जल्दी तो यह काफी brittle material होता है इसी करीगे से किसी road bar को SPACIALI अगर हम देखें दोस्तों capped iron की मानो रोड हो capping iron की अगर मानो जो property होती है वो इस तरीके के होती है इसमें बहुत कम ductility होती है तो यह जैसे ही इसके उपर push किया जाता है उसक में push में pull किया जाता है इसके उपर load इस तरी से apply किया जाता तक खींचा जाता है तो यह बहुत तेजी से यह बीच में से fail हो जाती है तो इसका मतलब है कि इसमें जो है बहुत कम शम्ता होती है देर तक deformation stress को लेने की ठीक है तो इनके कर्व जो है हमें एके करके sigma versus epsilon के कर्व next videos में देखेंगे और एके करके इन सब properties को भी हम detail में पढ़ते हुए भी जाएंगे ठीक है और इनकी definitions भी देखेंगे और definitions को लिखेंगे भी सही ठीक है और note down कराऊंगा मैं आपको सभी properties की definition को अभी मैं आपको जो है एक basic introduction दे रहा हूँ कि किस तरह से यह अब तक चार properties रही अब मैं चार और important properties के बारे मे जो है आपको mention करूँगा जो कि किसी भी material की properties होती है ठीक है तो अब तक चार जो properties पढ़ी पहली थी हमारी elasticity दूसरी थी हमारी plasticity तीसरी थी ductility और चोती जो प्रोपर्टी थी वो थी brittleness ठीक है अब देखो जो fifth important property है वो है दोस्तो maleability ठीक है fifth number पर अगर हम important property के बात कर रहे है तो यह maleability जो है एक property होती है मैं इसकी spelling चेट कर लेता हूँ यह पर एको देखो यहाँ पर M-A-L-L-E-A हा तो नोस्तों इसकी spelling जो है M-A-L-L-E-A होता है maleability यह जो है M-A-L-L-E-A-B-I-L-I-T हो है maleability जो है एक और characteristic होती है दोस्तों जो कि किसी material की property होती है और यह property आम तोबर पर जो material बहुत ज़्यादा है ductile होते हैं उन्हीं में पाई जाती है material maleability का भी हुण इसमें होता यह है दोस्तों कोई महान लोग material है उसको बहुत ज़्यादा उपर से नीचे से compress किया जाता है तो इसमें deformation चलता ही रहता है चलता ही रहता है और काफी यह बिल्कुल thin size की plate में convert हो जाता है फिर ही इस तरीके से thin size में material होता है thin size में जब convert हो जाता है thin plate बन जाता है प्लेट size की form में आ जाता है compression के बाद में तो यह जो deformation हो गया बहुत लंबा तो यह बिल्कुल पतली सी plate की form में convert हो जाता है ऐसी tendency जब जिस केसी material के होती है तो उसको बोलते है अच्छे से तो और ज्यादा गहराई से आपको चीज़े समझ आ जाएगी तो इसके अलावा दोस्तों अगर देखें तो शिक्त नंबर की जो है important property है वह है toughness तो toughness जो होती है energy store करने से related property है दोस्तों किसी माल लोग और example के तो और कोई ball होती है ball जो है उसको जितनी बार बल्ले से मारा जाता है तो वह ball पिटती तो रहती है लेकिन इसके अंदर जो है energy store होती रहती है क्या होती रहती है energy होती है वो store होती है और ultimately अनरजी जो होती है तो उससे एक time हाता है जब वो ball भी फट जाती है ठीक है टूट जाती है अलग हो जाती है तो ये जितनी ज़yllदा ball की झेलने की शम्ता होती है उसकी toughness को बताती है वही property जो है उसकी toughness को बताती है तो इसी तरीके से toughness की property अलग-अलग material में भी पाई जाती है तो वो material जो है उतना ज़्यादा जिसमें strain energy जो होती है energy को store करने की जो चमता होती है बहुत ज्यादा होती है क्या होता है strain energy को अगर देखें तो strain energy है जब जब किसी material के उपर बार बार प्रहार किया जाता है उसको पीटा जाता है और उसके बार भी वो वैसी की वैसी ही खड़ी रहती है तो उसके अंदर जो strain energy है उसकी जो है store करने की energy जो की store करने की जो कह सकते हो उसने कितने store किया energy को अगर वो बहुत ज़्यादा होती है तो जो है दोसको toughness को represent करती है तो ये properties toughness कहलाती है उस material के फिक है अब इसके अलावा जो last कुछ property बच्ची है वो है एक तो है hardness दोस्तों तो 7th number की जो important property यहाँ पे है उसका नाम में दोस्तों hardness तो ये property जो है दोस्तों ये property hardness की आम तोर पे आपको कहां पे ज़्यादा देखने को मिलती है तो पत्थर पत्थर जो होते हैं दोस्तों आपने देखा होगा aggregates होती है उनमें जो है hardness की characteristic को बहुत important होती है क्योंकि दोस्तों हम road पर vehicle चलाते हैं तो उस वक्त पे उस जो aggregates होती है road के अंदर में road aggregates से ही बना होता है तो उनमें capability होनी चाहिए कि वो कित्रे ही ज़्यादा से ज़्यादा heavy weight load भी हो उसको resist कर ले तो उसके अंदर जो है ना कुछ ऐसी properties होगी दोस्तों hardness की जिसमें वो इसको कहा जाता है दोस्तों hardness is the ability of a material to resist indentation और surface abrasion ठीक है किसी surface कोई surface हो दोस्तों कोई surface हो उस पे scratch आ जाए scratch आने नहीं दे तो फिर अगर मानलों कोई vehicle बुजर रहा है इसके ओपर से तो दोस्तों यह इस सड़क के ऊपर scratch आने नहीं दे एसी property यह है उसी को कहते हैं hardness actually यह इसी तरीके से hardness is the ability to resist indentation and surface abrasion तो surface के ऊपर जो फूपूट होती है तो उसको resist करने की property resistance resistance against against aberration aberration जो होता है resistance against aberration को ही कहा जाता है hardness यह 7th number के हमारी property थी hardness ठीक है next video में से हम इनके एक property के बारे में detail में पढ़ेंगे और जानेंगे समझेंगे कि किस तरीके से अलग अलग properties जो है वो work करती है किसी material की उसका नाम दिया हुआ है strength ठीक है strength नाम से जो है यह 8th नमबर की एक important property हो जाती है strength ठीक है strength में strength वो दिये किसी भी material की strength of a material enables it to resist fracture under load यह resist करती है fracture को under load ठीक है इसका काम है resist करना fracture अगर कहीं किसी material के उपर अगर किसी material के उपर आपने लोड एपलाई किया और उसकी वज़े से जो फ्रेक्चर का फिनॉमीना देखने को मिलता है fracture फटी का लिए ठीक है failure होने वाली है तो इस failure के अगेंस जो resistance शो किया जाता है material के दवरा उस property को कहा जाता है strength ठीक है अब next video से हम दोस्तों एक एक करके इन सब properties को definition wise जो है write down भी करेंगे और उसको और वापिस से एक और बार को समझेंगे detail में तो दोस्तों अगर अभी तक वीडियो में आपको कुछ समझ आया या नहीं आया तो comment box में लिखो और दोस्तों ये भी बताओ कि क्या आपका viewpoint है किस तरीके से आपको चीज़े और ज़्यादा गहराई से समझ में आती है क्या ये आपके exam के point of view से important है या नहीं है क्योंकि दोस्तों engineering services exam में ये इस chapter से जो properties और material है दोस्तों वहाँ से interview में direct question पूछे जाते हैं basic materials की properties को ले करके आपको जो ही इतना idea होना चाहिए कि एक material के अंदर कितनी तरीके की property है वो किस तरह से act करती है और जब अलग अलग तरीके के forces apply होते हैं किसी material के उपर तो body किस तरीके से वो जो metal की body है या किसी भी चाहिके body हो सकती है वो किस तरीके से react करती है इस चीज को आपको समझ में आना चाहिए क्योंकि यही चीज यहीं से शुरुआत होती है फिर other तरीके की engineering को हम engineering की applications को strength of material में apply करते जाएंगे तो अमीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो काफी helpful होगी आपको और इस वीडियो से काफी कुछ सीखने को और जानने को मिला होगा आपको वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को like करो चैनल को subscribe करो और अपने दोस्तों के भी साथ share करो और कोई भी doubt हो तो उसको comment box म भी लिगो कोशिश करेंगे दोस्तों उसके उपर वीडियो बनाई जाए और आपको और गयर रही से जो है किसी भी particular आपको कोई doubt हो तो उसके उपर discussion किया जाए तो चलिए दोस्तों वीडियो को अभी end करते हैं वीडियो को अगर आपने end तक देखा तो उसके लिए दोस्त दोस्तों देल से बहुत बहुत धन्यवाँ